नमस्कार YouTube channel Anuniverse Study में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे HSSC परीक्षा SECRETARY MUNICIPAL COMMITTEE जो एडवर्टाइजमेंट नंबर 7/2016 और कैटेगरी नंबर 48 के अंतर्गत 22 OCTOBER 2017 को MORNING SHIFT में आयोजित हुई। और इस परीक्षा में साइंस, इंडिया और इंटरनेशनल Gk से संबंधित पूछे गए प्रश्नों को हम डिस्कस करेंगे। शुरू करते हैं पहला प्रश्न, किस देश ने फरवरी 2017 में एशियाई शीत खेलों की मेजबानी की है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी जापान। आठवें एशियाई शीत खेल 19 फरवरी से 26 फरवरी 2017 तक जापान के सपोरो शहर में आयोजित हुए। अगला प्रश्न है, हाल ही में विमोचित पुस्तक fearless in opposition power and accountability के लेखक कौन हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर option C P Chidambaram. P Chidambaram Bharat के पूर्व वित्त मंत्री और वरिष्ठ कांग्रेसी नेता हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन से देश ने विश्व में सबसे पहले फिन रेडियो नेटवर्क को बंद किया है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी नॉर्वे। मार्कोनिकोव के नियम के अनुसार जब हाइड्रोजन क्लोराइड असीमित अल्कीन हाइड्रोजन क्लोराइड के रिक्त स्थान से जुड़ता है। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी हाइड्रोजन की अधिकतम संख्या से कार्बन। अगला प्रश्न है, विकलांग नागरिकों को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा है? इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन ए दिव्यांग। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश में हाल ही में विश्व का सबसे ऊंचा पुल खोल दिया है? इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन बी चीन। दक्षिण चीन में पानी के स्तर से 365 मीटर की दूरी पर नीहू नदी के किनारे को पार करते हुए बी पंजियांग पुल देश के दक्षिण पश्चिम में युन्नान और गुइझोउ के प्रांतों को जोड़ने के लिए 1341 मीटर तक फैला है। फोर लेन पुल युन्नान और गुइझोउ के आसपास नए राजमार्गों के एक नेटवर्क का हिस्सा है, जो पहले से काफ़ी हद तक दुर्गम इलाकों में स्थित भीड़ इलाके में प्रवेश की अनुमति देता है। अगला प्रश्न है, कौन सा देश यूएस ऋण का सबसे बड़ा विदेशी धारक है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन ए चीन। जुलाई 2017 में चीन की 1.166 ट्रिलियन डॉलर की कमाई हुई और जिससे यह अमेरिकी ऋण का सबसे बड़ा विदेशी धारक बन गया। जापान में 1.091 खरब डॉलर का मालिक है।
जापान और चीन दोनों ही डॉलर की कीमत अपने मुद्राओं के मूल्य से अधिक रखना चाहते हैं और यह संयुक्त राज्य अमेरिका के लिए अपने निर्यात को सस्ती रखने में मदद करता है और जिससे उनकी अर्थव्यवस्थाओं में वृद्धि हो सकती है। और यही कारण है कि चीन अपनी सामग्रियों को बेचने के लिए कभी-कभी खतरे के बावजूद दोनों देश अमेरिका के सबसे बड़े विदेशी बैंकरों से खुश हैं। अगला प्रश्न है, चार ग्राम मीथेन के पूर्ण दहन के लिए वांछित ऑक्सीजन है। इस प्रश्न का सही उत्तर ऑप्शन सी सोलह ग्राम। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से आषाढ़ी या रबी की फसल कौन सी है? ज़्यादातर देश में अगर हम बात करें रबी और खरीफ की फसलें पैदा की जाती हैं। रबी को स्थानीय भाषा में आषाढ़ी की फसल कहा जाता है और इन फसलों को अक्टूबर नवंबर महीने में बोया जाता है तथा अप्रैल मई में काट लिया जाता है। गेहूं, चना, जौ, सरसों, मटर आदि ये प्रमुख रबी की फसलें हैं। तो दिए गए ऑप्शन में जो गेहूं, चना, सरसों ये तीनों रबी की फसलें हैं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है, 25 दिसंबर 2014 को किस प्रधानमंत्री के जन्म दिवस पर सुशासन दिवस मनाया गया? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी अटल बिहारी वाजपेयी। 25 दिसंबर 2014 को भारत में सुशासन दिवस गुड गवर्नेंस डे समारोह की घोषणा क्रिसमस उत्सव के साथ की गई, लेकिन सुशासन दिवस एक पूर्ण कार्य दिवस घोषित किया गया है। पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के नब्बेवें जन्मदिन पर इसे सुशासन दिवस के रूप में घोषित किया गया। अटल बिहारी वाजपेयी के जन्मदिन को सुशासन दिवस के रूप में मनाने की पहली घोषणा भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी विभाग द्वारा की गई थी और सुशासन दिवस की घोषणा ई गवर्नेंस के माध्यम से सुशासन के आधार पर की गई थी। अगला प्रश्न है, संघीय वित्त मंत्री ने घोषणा की है कि जी ए आर आर एक अप्रैल 2017 से प्रभावी होगा और जी ए आर आर का विस्तृत रूप है। इस प्रश्न का सही उत्तर है option A general anti avoidance rule. General anti avoidance rules नियमों का एक ऐसा समूह है जिसके तहत कानून बनाया जाएगा कि जो भी विदेशी कंपनी भारत में निवेश करे वो यहाँ के टैक्स नियमों के मुताबिक ही टैक्स अदा करे।
और जी ए आर आर टैक्स की चोरी और काले धन पर रोकथाम के लिए बनाया गया खास कानून है। इसका असेसमेंट 2018-19 में होगा और वित्त मंत्री अरुण जेटली ने 2015 के बजट में जी ए आर आर के क्रियान्वयन को दो साल के लिए टाल दिया था। 31 मार्च 2017 तक किए गए निवेश को जी ए आर आर के तहत नहीं लाया जाएगा और जी ए आर आर तीन करोड़ रुपए से अधिक के टैक्स बेनिफिट वाले दावों पर ही लागू होगा। और जी ए आर आर का प्रस्ताव सबसे पहले 2012-13 में तत्कालीन वित्त मंत्री प्रणब मुखर्जी ने पेश किया था। अगला प्रश्न है, लवण दाब सहने वाले पादपों में निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ जमा होने की प्रवृत्ति होती है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन बी प्रोलाइन। अगला प्रश्न है, मदर टेरेसा का जन्म 26 अगस्त 1910 को स्कोजे में हुआ और यह निम्नलिखित में से किस देश की वर्तमान राजधानी है? इस प्रश्न का सही उत्तर है option A Macedonia. Mother Teresa का जन्म 26 अगस्त 1910 को स्को स्कोपजे में हुआ, जो वर्तमान में मैकेडोनिया की राजधानी है। और मदर टेरेसा के पिता निकोला बोयाजू एक साधारण व्यवसायी थे और मदर टेरेसा का वास्तविक नाम अग्नेस गोंजा बोयाजीजू था। और सिस्टर टेरेसा आयरलैंड से 6 जनवरी उन्नीस सौ उनतीस को कोलकाता में लोरेटो कॉन्वेंट पहुंची और 7 अक्टूबर 1950 को उन्हें वेटिकन से मिशनरीज ऑफ चैरिटी की स्थापना की अनुमति मिल गई। और मानव कल्याण के लिए किए गए कार्यों की वजह से मदर टेरेसा को उन्नीस सौ उनासी में नोबेल शांति पुरस्कार मिला और 5 सितंबर उन्नीस सौ सतानवे को कलकत्ता में उनका निधन हो गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस स्थान पर भारत की पहली विद्युत टैक्सी प्रारंभ की गई है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी नागपुर। देश की पहली इलेक्ट्रिक टैक्सी की शुरुआत 26 मई 2017 को नागपुर से हुई और इस पहल के लिए महिंद्रा एंड महिंद्रा 200 टैक्सियों को प्रदान करेगा और इन कारों में महिंद्रा की ई वेरिटो और ई ट्वेंटी प्लस कारों को शामिल करने की योजना है। अगला प्रश्न है, दाहिने हाथ का शंख किस लेखक की रचना है? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी गुलाम हुसैन शाह। अगला प्रश्न है, पतली नाजुक पारदर्शक उपकलक सतह जो कार्निया का आवरण करती है। इस प्रश्न में थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्शन है क्योंकि अगर आप आंसर की को देखते हैं तो उसको दिया गया है क्लोराइड, लेकिन मेरी जानकारी के अनुसार इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी कंजकटाविया। अगला प्रश्न है, यदि एक अभिक्रिया में उत्पादों की ऊर्जा अभिक्रमकों से कम है तो उस अभिक्रिया को क्या कहते हैं? इस प्रश्न का सही उत्तर है ऑप्शन डी ऊष्माक्षेपी। दोस्तों, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा, आप इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और Anuniverse Study को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।